उमस भरी गर्मी से बेहाल लोगों को गुरुवार को रहत मिली पिछले एक हफ़ते से उमस भरी गर्मी से परिशान लोगों को अचानक बारिश से रहत मिलती नज़र आई सुबह से निकली कड़ी धूप से लोग परिशान थे लेकिन दोपहर होते होते आसमान काले बादलों से घिर गया और दिन में ही रात होने से सड़क पर चलने वाली गाड़ियों को लाइट चला कर चलना पड़ा काले घने बादल चारो ओर जमकर जमा जम बरसे जिसके संबंद में आपदा विशिशग गौतम गुपता ने बताया कि मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों के लिए एलो अलर्ट जारी कर रखा था उसी के अंतरगत अचानक बारिश हुई है आगे आने वाले कुछ दिन आस्मान में बादल चाय रहेंगे और गरत चमक के साथ बारिश होने की संभाबना है जिले में किसी प्रकार के जन्धन की हानी की सूचना नहीं है इस संभन में गोरकपुर निउस से बात करती हुए आपदा विशेश ग्य गौतम गुपता ने कहा हपसनाओ कुछा है लुपत में मुपतम गुज पको एिल की सथेश बाले का रहें लुपतम में की एंप कर दोड़। बदोस्टन जान कर दोस्टन कर दिया कर दो फथा नड़ ठम कर दोस्टन सबस्टन जुछ देखिए इंडियो मेटालोजिकल दिपार्टमेंट दौरा जो हमें नौकास्ट प्राप्त हुआ था उसके नुसार ये यलो जोन में इधर का छेतर पुरा रहा है पुरवांचल का और अभी जोन की जो रिपोर्ट प्राप्त हुई है उसके नुसार आगामी तीन-चार दिनो तक वर्षा होने की संभावना बनी रहेगी कुछ जगों पर गरज के साथ चीटे भी पढ़ेंगे और कुछ जगों पर वजबपात होने की संभावना बताई गई है उसके मसार तो इस समय तो अभी दो-तीन दिनों तक वर्षा का बना रहना लाजमी है क्योंकि रिपोर्ट प्रेरिया में बारिज होगी तो वो ज्याधा ऐफ़ेक्ट करेगी जद्यों को लेकिन ये वशा भी है तो ये वर्षा थोड़ा तर्बंदओ को वो कर्तिय है जिला करती है तो इस वज़से से ठोड़ा साई एक एफट तो जडूर डालेंगी लेकिन तर्बंद निगरानी चल रही है और रहात में बचाओ कारिक्ति पुरी टीमें वहाँ पर तैनात हैं और काफी नदियां घड़ भी गई है तो इसले कही कोई असी अलार्मिक सिच्वोशन नहीं है अभी सभी दसीलों से सुचना प्राप्त की जा रही है अभी जो डिसेल्टी जस्तिय हुआ है अभी जैसे सुचना प्राप्त हो भी उसे रुसार कारवाई की जाए कि